घर खाली करो करके
आप ही बताइए हम लोग कहाँ जाएंगे तुरंत?
भी हाथ जोड़े और
सबसे पहले जब बोला कि आप लोग यहाँ से निकलिए, देखिए उनका तो कोई दोष नहीं ना, जो इंसान जिसका हालत।
सावित्री की नंद की वजह से सावित्री को अपना मकान खाली करना पड़ेगा जहाँ पे वो रेंट पे रहती है। उसका रीज़न ये है क्योंकि सावित्री की जो सिस्टर इन लॉ है उनकी हेल्थ ठीक नहीं है, मेंटली भी वो ठीक नहीं है, वो कपड़ों में ही लैट्रिन बाथरूम वो सब कर लेती हैं, तो उसके चलते वहाँ पर उन्हें एक लिमिटेड पानी दिया जाता है। अनलिमिटेड देते तो टेंशन फ्री रहता है बंदा कि हाँ चलो जितना मर्जी हम कर सकते हैं, पर वहाँ पर देखो सबके अपने अपने अलग अलग रूल होते हैं जगह के। और मैं जहाँ तक समझ सकती हूँ क्योंकि जहाँ महाराष्ट्र में सावित्री रहती है वहाँ पर उनके मकान मालिक के जो रूल्स हैं उसके अकॉर्डिंग तो भैया उनको एक टंकी में पानी दिया जाता है। उस टंकी में क्योंकि अब देखो बड़ी है, छोटी तो है नहीं, उसमें पीरियड्स भी होते होंगे और ये सब चीज़ें भी हैं, तो उन सब चीज़ों को देखना होता है और पानी ज़्यादा लगता है क्योंकि वो लैट्रिन बाथरूम कपड़ों में ही कर देती है और उनको धुलना, सब चीज़ों को देखना, ये सब चीज़ों को फेस कर रही है इस टाइम सावित्री, जिसके वजह से उनके जो मकान मालिक हैं उन्होंने ये बोला है कि भैया घर को जल्द से जल्द खाली कर दो। पर रुकिए, यहाँ पर एक चीज़ ये भी है कि सावित्री के जो हस्बैंड हैं उन्होंने इस बात को समझा, क्योंकि देखो एक तो सोचने वाली बात है, वैसे भी इसमें कोई ज़्यादा बड़ी बात तो है नहीं। अगर हम एक मिच्योर बंदे को तो हम रेंट पे घर दे सकते हैं क्योंकि हमें पता है कि वो हमारे घर की भी केयर अच्छे से करेगा, और जो मेंटली है जिसकी हरकतें पता नहीं चलता है कब क्या होती है और कब क्या होती है, उसकी वजह से भी मतलब प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, तो वो चीज़ें सोचने वाली बात हो जाती है थोड़ी सी। तो इस टाइम जो बातें हैं वो आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ, तो उस वीडियो को देखिए और अपना ढेर सारा प्यार दीजिएगा। और सिर्फ इतना कहूँगी, देखो दुआओं में बहुत ताकत होती है, आप दुआ कीजिए कि उसकी जो नंद है वो जल्दी से ठीक हो जाए। उनके ठीक होने की वजह से काफ़ी कुछ है जो नॉर्मल हो सकता है, सावित्री की लाइफ थोड़ी स्मूथली चल सकती है। बट देखो दुआ और दवा दोनों ही जब काम करे तो असर दिखाती है। तो आपको पता है दुआ तो हम लोग कर देंगे, आप भी दुआ करेंगे, पर दवा भी बहुत महत्वपूर्ण होती है जो दवा होती है, क्योंकि उनका अगर इलाज कराया जाता, उनको अच्छे से डॉक्टर को दिखाया जाता, जिसमें कि उनसे सावित्री ने पूछा है कि मैं आपको
चलो घुमाने ले चलते हैं।
दाल चावल, दाल चावल,
नहीं की दाल चावल, अच्छा, और गुप गुपचुप नहीं खाएगी?
दाल चावल। अब गुपचुप पानी पूरी, पानी पूरी नहीं पसंद?
गुपचुप तो तेरा फेवरेट है। भेल कचौरी क्या खाएगी?
भेल कचौरी और गुपचुप।
और गुपचुप। हम्म, चलो बोल।
चलो उठ जा, पहन, चलो चलो, आज बहुत अच्छी लग रही, खड़ी हो जाओ।
हाँ, बाय बाय कर, बाय बाय बाय, हाथ से करना बाय बाय।
नहीं नहीं जाएगी अभी, बाय बाय नहीं, उसको घुमाने।
कहीं क्लिप दिखा दूंगी, आप देखिएगा कि घूमने चलना है, तो वो हाँ उन्होंने बोला हाँ हाँ घूमने चलना है। सावित्री सच में चाहती है कि वो ठीक हो जाए, पर सावित्री की बात को काटा है उनके हस्बैंड ने। आप इस क्लिप को देखेंगे तो समझ पाएंगे कि मैं गलत नहीं कह रही हूँ। और क्योंकि सावित्री चाहती है कि वो उसका जो सिस्टर है, जो सिस्टर इन लॉ है, वो जल्दी से जल्द ठीक हो जाए, क्योंकि एक औरत का दर्द एक औरत बहुत अच्छी से समझ सकती है।
और उस पेन को भी बर्दाश्त करना होता है जिस पेन को हम बिल्कुल आ, बिल्कुल स्वस्थ होते हैं, हमारा मेंटली हम बिल्कुल अच्छे होते हैं, फिर भी हम उस पेन को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, तो वो तो आ, उसकी हेल्थ ही ठीक नहीं है, जिसके चलते अगर ऐसा कुछ होता है तो और ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो मैं तो यही दुआ करूँगी कि आप सब भी दुआ कीजिए कि सावित्री की सिस्टर इन लॉ जल्दी से ठीक हो जाएं। थोड़ा थोड़ा भी उनकी अगर सेहत में रिलीफ दिखेगा तो शायद कहीं ना कहीं सावित्री को हिम्मत मिलेगी कि कहते हैं ना, एक अंधेरी कोठरी के अंदर एक रोशनी की किरण वाला काम हो जाएगा अगर आप सबकी ब्लेसिंग काम आती है तो। और सावित्री से कहूँगी कि उनकी दवाई मेडिसिन कराइए, धीरे धीरे सब चीज़ें सेट होती हैं और आपने जो करते हो वो चीज़ें अब हम देख रहे हैं, उस चीज़ को समझ रहे हैं, क्योंकि पहले आप ब्लॉगिंग जो किया करती थी वो शायद कुछ सस्पेंस वाला रख के किया करती थी, अब बिल्कुल जेन्युइन ब्लॉगिंग करते हैं जिसके आधार पे हम आप लोगों के साथ अटैच भी हो पाते हैं और आपकी बात समझ भी पाते हैं। और आपको बहुत बहुत बधाई इस चीज़ की दूंगी कि आप जल्द से जल्द अपना घर बनवा रहे हैं, कंग्रेचुलेशंस। पर उसके लिए हार्डवर्क बहुत ज़्यादा लगेगा, दुगनी मेहनत लगेगी और क्या ही मैं बोलूँ। और टाइम भी आपने लिया है, आठ नौ महीने का टाइम लिया है अपने मकान मालिक से, तो वो सब चीज़ें जल्द ही होंगी। यही प्रार्थना करती हूँ कि आप अपने काम में कामयाब हो और एक अपना घर बने जिस घर के अंदर आप अपनी शान से, इज्जत से रह सकें, क्योंकि इज्जत से रहना बहुत बड़ी बात होती है। रहने को तो देखो कोई भी कहीं भी रह लेता है, पर मान सम्मान के साथ रहना वो बहुत बड़ी बात होती है। क्योंकि अगर आपके ऊपर, आप किसी के यहाँ रेंट पे भी रह रहे हो ना, तो भी वो बंदा दो बात बोल के जा सकता है, उसमें हम रोक नहीं सकते हैं। कहते हैं ना, मारते की लाठी तो रोक लेते हैं, बोलते की ज़बान नहीं रोकी जाती है। तो बस यही बात है। तो मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, दुआ में मुझे याद कीजिएगा। इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। आपको क्या लगता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Bye bye, love you, thanks for watching. जय श्री कृष्णा, राधे राधे।